नमस्कार, मैं हूँ ज्योतिष कुमार। ये सवाल है बहुत दिनों से कई फ्रेंड्स का, एक गंडा जमीन कितना बड़ा होता है और गंडा के बारे में पूछे हैं। पूरा वीडियो को देखिए, छोटा वीडियो है। एक गंडा जमीन ये देखिए इतना बड़ा होता है, ये देखिए तीस फीट, तीस फीट लंबाई और अट्ठाईस दशमलव आठ फीट चौड़ाई का होगा एक गंडा। एक गंडा का प्लॉट है ये। इसका क्षेत्रफल होता है आठ सौ चौंसठ वर्ग फीट। एक गंडा बराबर आठ सौ चौंसठ वर्ग फीट होता है। यहाँ पर एक कारा, एक कारा बराबर 216 वर्ग फीट इतना होता है। गंडा का उपयोग करते हैं वहाँ के लिए, देख लीजिए। और एक गंडा, एक गंडा बराबर अस्सी दशमलव टू सिक्स एट और भी है दशमलव के बाद इतना वर्ग मीटर होता है, वर्ग मीटर। और एक गंडा बराबर 96 ही वर्ग गज, वर्ग गज छियानवे वर्ग गज होता है। और एक गंडा बराबर, और भी देख लीजिए, एक गंडा बराबर जीरो दशमलव जीरो पाँच कानी होता है, इतना कानी। और एक कारा बराबर, एक कारा बराबर जीरो दशमलव दो पाँच गंडा, इतना गंडा होता है। अब, अब और एक देख लीजिए, एक गंडा बराबर, एक गंडा बराबर ये 240 धूर होता है। ये यहाँ इतना को माना गया है और आप लोग जानते हैं अड़सठ दशमलव जीरो सिक्स टू फाइव वो अलग है, लेकिन इतना यहाँ इतना से जानते हैं। अब देख लीजिए कि एक हेक्टेयर, एक एकड़, एक बीघा में कितना गंडा, इसको भी देख लीजिए। एक हेक्टेयर बराबर, एक हेक्टेयर बराबर एक लाख आठ हजार नौ सौ वर्ग फीट होता है, वर्ग फीट होता है। एक एकड़ एक एकड़ बराबर जानते हैं तिरालीस हजार पाँच सौ साठ वर्ग फीट। एक बीघा स्टैंडर्ड बीघा सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस वर्ग फीट। एक काठा, एक काठा बराबर तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच वर्ग फीट। स्टैंडर्ड लग्गी से निकाला गया है, एक लग्गी बराबर आठ दशमलव दो पाँच फीट के लग्गी से। अब देखिए कितना एक हेक्टेयर बराबर कितना गंडा होगा, इसको जानने के लिए लिख लीजिए एक हेक्टेयर बराबर, एक हेक्टेयर बराबर एक लाख आठ हजार नौ सौ बटे में कर दीजिए आठ सौ चौंसठ बराबर होगा, बराबर होगा एक सौ छब्बीस दशमलव zero four one six six दशमलव के बाद और भी है, इतना गंडा होगा एक हेक्टेयर बराबर एक लाख आठ हजार नौ सौ वर्ग फीट एक हेक्टेयर बराबर जहाँ होता है वो सब इसे देख लीजिए। और दूसरा को यदि आप एक हेक्टेयर बराबर एक ए, दस हजार इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार वर्ग मीटर का उपयोग करते हैं तो इसको अस्सी दशमलव टू सिक्स एट से भाग कर दीजिए तो बराबर होगा एक सौ चौबीस दशमलव पाँच आठ गंडा। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, इसका उपयोग करते हैं वो लोग, इसे देख लीजिए, इसका तो हम लोग उपयोग करते हैं तो हम जान सकते हैं कि अपने यहाँ कितना गंडा होगा एक हेक्टेयर बराबर। और अब देख लीजिए एक बीघा बराबर, एक बीघा बराबर सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस बटे में कर दीजिए आठ सौ चौंसठ बराबर होगा इकतीस दशमलव इकतीस दशमलव पाँच एक गंडा, इतना गंडा होगा। और एक एकड़ में देख लीजिए, एक एकड़, एक एकड़ बराबर, एक एकड़ बराबर तिरालीस हजार पाँच सौ साठ बटे आठ सौ चौंसठ बराबर होगा पचास दशमलव चार एक छः छः गंडा, इतना गंडा। ये दशमलव के बाद और भी है। और एक काठा में कितना गंडा, इसको भी देख लीजिए, एक काठा में कितना गंडा, तो एक काठा, एक काठा बराबर तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच वर्ग फीट होता है। इसको आठ सौ चौंसठ वर्ग फीट से भाग कर दीजिए तो बराबर होगा ये एक दशमलव पाँच सात पाँच पाँच इतना गंडा होता है। ये दशमलव के बाद और भी डिजिट है। और जैसे हम लोग एक धूर बराबर, एक धूर बराबर अड़सठ दशमलव ज़ीरो सिक्स टू फाइव वर्ग फीट का उपयोग करते हैं, तो यहाँ पर एक धूर में कितना गंडा, इस, इसको यदि जानना चाहेंगे तो ये अड़सठ दशमलव ज़ीरो सिक्स टू फाइव को आठ सौ चौंसठ से भाग कर दीजिए तो बराबर होगा ये ज़ीरो दशमलव zero seven eight seven seven six zero four one seven इतना गंडा होगा एक धूर बराबर। आप लोग यदि स्टैंडर्ड लग्गी और धूर को उपयोग करते हैं तो एक धूर बराबर इतना गंडा। अब हम जानते हैं कि एक गंडा में कितना धूर, इस धूर से।